नमस्कार दोस्तों, Zaika Special में एक बार फिर से स्वागत है एक नई रेसिपी के साथ में। तो आज लेके आई हूँ मैं आप सब के लिए मसाला अंडा करी की रेसिपी, जिसे बनाना घर पे ही बहुत आसान है और बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। चार से पाँच यहाँ पे उबले हुए अंडे का इस्तेमाल कर रही हूँ और जिसे मैं बीच में यहाँ पे आपको चाकू की मदद से कट करके दिखाती हूँ। तो दोनों साइड में हम इस तरह से तीन लाइन यहाँ बीच में इस तरह से कट कर लेंगे, थोड़े थोड़े, बहुत ज़्यादा अंदर तक नहीं करना है, जिससे कि जब हम ग्रेवी में अंडों को डालेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से मसाले जो हैं एब्जॉर्ब अंदर तक चले जाते हैं, जिससे इसका टेस्ट जो होता है बहुत ही अच्छा आता है। तो सारे अंडों को हम इसी तरह से यहाँ से बीच में कट लगा ली हूँ। और यहाँ पे मसाले ऐड करी हूँ एक चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर तीखे के लिए स्वाद अनुसार, नमक स्वाद अनुसार, और सभी को अच्छे से हम इसे मसाले में मिक्स कर लेंगे। तो गोल गोल इस तरह से घुमाते हुए राउंड की तरह हम इस तरह से खेलते कूदते अंडों को हम इस तरह से अच्छे से मसाले में हम मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ही आसानी से इस तरह से मसाले जो हैं मिक्स हो जाते हैं। और थोड़ी देर के लिए इसे हम रेस्ट करने के लिए रखेंगे। और बाकी हम यहाँ पे मसाले और भी मैं दिखा रही हूँ। तो एक बॉल ली हूँ जिसमें मैं दो चम्मच दही का इस्तेमाल कर रही हूँ, हल्दी पाउडर एक चम्मच और लाल मिर्च पाउडर ली हूँ तीखा स्वाद अनुसार, काली मिर्च ली हूँ एक चम्मच, रोस्टेड जीरा पाउडर का यहाँ इस्तेमाल की हूँ एक चम्मच, धनिया पाउडर दो चम्मच डाली हूँ और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से दही में फेंट के मसाले हम थोड़ी देर के लिए मिक्स करके अच्छे से रेस्ट करने के लिए रखेंगे। इसका स्वाद बहुत ही लाजवाब आता है जब आप इस तरह से मसाला अंडा करी आप बनाओगे तो। तो बाकी चीज़ों को भी हम इस तरह से तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मीडियम फ्लेम पे तेल को अच्छे से कढ़ाई में बना रही हूँ, गरम कर लेंगे तेल को और यहाँ पे सारे अंडों को इस तरह से डालकर और हम इसे फ्राई कर लेंगे। हल्का सा हमें इसे गुलाबी कलर आने तक हम इसे फ्राई करना है। आप चाहें तो डार्क गुलाबी कलर भी इसमें आप कर सकते हो फ्राई इसे, पर मैं इसे हल्का सा गुलाबी कलर करूँगी जिससे इसका टेस्ट जो होता है बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरह से आप चलाते हुए रहें, नहीं और मीडियम फ्लेम पे ही इसे करें, हाई फ्लेम पे ये बहुत जल्दी मसाले भी हैं तो वो जलने लगेंगे। तो आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को ऑन कर ले ताकि नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलती रहे। तो इस तरह से अंडे जो है फ्राई हो चुके से एक से दो मिनट में और यहाँ पे मैं सारे अंडे को यहाँ पे निकाल ले रही हूँ। और इसी तेल में मैं बाकी सारे मसाले भी तैयार करने वाली हूँ। दो तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो लौंग और एक टुकड़ा दालचीनी का, एक चम्मच जीरा डाली हूँ। सभी को अच्छे से हम यहाँ पे मिक्स करके थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। दो चॉप किया हुआ यहाँ पे प्याज ली हूँ और एक हरी मिर्ची भी इसमें डाली हूँ।
और सॉफ्ट होने तक हम प्याज को अच्छे से इसमें पका लेंगे थोड़ी देर के लिए, एक से दो मिनट के लिए। तो ये सॉफ्ट हो चुके हैं प्याज यहाँ पर। और यहाँ पे मैं अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इसे भी एक से दो मिनट के लिए मैं इसे पकाऊंगी। और जो हमने मैरिनेट करके सारे मसाले को अच्छे से करके रखा था उसे भी हम इसमें डाल लेंगे। और सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए फिर से एक से दो मिनट के लिए हम पकाएंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट जो होता है बहुत अच्छा आता है इस तरह से अगर आप मसाला अंडा करी बनाते हो तो। और एक यहाँ पे मीडियम साइज़ का प्याज को नॉर्मल में काट के डाली हूँ, आप चाहे तो ग्रेट करके या टमाटर प्यूरे का भी इस्तेमाल इसमें कर सकते हो। तो टमाटर को सॉफ्ट कर होने तक हम इसमें थोड़े से और पका लेंगे। और जब anda curry आप फ्राई करते हो उसी में अगर आप बनाते हो ना तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और कलर के लिए यहाँ पे हमने फूड कलर का इस्तेमाल किया है, रेड कलर, जिससे इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो, ऑप्शनल बिल्कुल भी नहीं है, ज़रूरी नहीं है। आप बिना फूड कलर का भी इसमें इस्तेमाल किए बिना भी बना सकते हो। और यहाँ पे मैं नमक स्वाद अनुसार डाली हूँ एक चम्मच, और गरम मसाला मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच। तो इस तरह से सारे मसालों को एक से दो मिनट के लिए हमने पका लिया है। और तेल को छोड़ने तक मसाले को अच्छे से पकाना है। और यहाँ पे एक से दो गिलास, यहाँ पे छोटे गिलास से मैंने पानी इसमें ऐड किया है। तो ग्रेवी आप अपने हिसाब से आप रख सकते हो। तो इस तरह से सारे अच्छे से हम थोड़ी देर के लिए अंडों को डालकर और इसे पकने देंगे। एक से दो मिनट के लिए हम इसे फिर से पकाएंगे। तो बहुत देर इसे ओवर कुक अब नहीं करना है, तो ढककर थोड़ी देर के लिए आप इसे पका लें। तो इस तरह से देख सकते हैं मसाला अंडा करी बनकर क्या मस्त एकदम लाजवाब एकदम दिख रहा है इसका ग्रेवी। धनिया पत्ती थोड़े से ऐड कर दी हूँ और इसे चलाते हुए हम इसे यहाँ पे मैं फ्लेम को भी बंद कर दी हूँ। तो देख सकते हैं ग्रेवी काफ़ी थिक है, इसमें मैंने और भी कुछ भी ऐड नहीं किया है थिकनेस के लिए। तो ये बिल्कुल तैयार है मसाला अंडा करी। अब मैं इसे सर्व करके आपको दिखा रही हूँ। तो आप मनपसंद इस तरह से तरीक़ों से आप anda curry को रोटी चावल या पूरी पराठे के साथ भी इंजॉय कर सकते हो आप अपने तरीक़ों से। और इस तरह से ये मसाला अंडा करी बिल्कुल तैयार यहाँ पे मैं सर्व कर ली हूँ। थोड़े से धनिया पत्ती से गार्निशिंग कर लूँगी। तो आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो कमेंट भी करना ना भूलें। फिर से मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ में। Thank you, bye bye. तब तक अपना ख्याल रखें।